अस्सलाम अलेकुम वेलकम तो मैं चेनल कमिस्ट्री इटा अनलाइन आज की इस वीडियो में हम लोग और्गेनिक कंपाउंड की चेप्टर से लेक्चर नंबर फाइल को स्टार्ट करने वाले हैं वो हमारे पास क्या है बेटा इस्टाक्टिव डिस्टिलेशन अप कोल तो now what is destructive distillation तो destructive distillation बोलते है कि heating of coal in the absence of air is kind of destructive distillation बनाब हम लोग को heat करें oxygen की absence में तो इसको हम क्या बोलेगे बेटा destructive distillation अब बेटा destructive distillation से हम लोग को मुक्तलिप component मिलते हैं उन component को study कर आते हैं जैसे कि हमारे पास पहला component हम लोग को मिल ला है that is set to coke कोग कोग बेटा होता है कार्बन का अमर्फस पॉर्म अब आप लोग को यह बात मुलूम होने चाहिए कि जब हम लोग अमर्फस की बात करते हैं तो अमर्फस पॉर्म का मतलब जिसमें आमारे बात एटम आइंज या माली चूल जो होगे वह एर्रेगुलर मतलब वह जादा गरम कर दे तो रेड हाट फॉर्म अफ गार्बन इस ऑल्सो चेट टू कोग किन परपस के लिए इस्तिमाल की जाता है तो कोग एक्ट ज़रीडूसिंग अब देखो बेटा हमारे पास जो रिडूसिंग अज़न होता है तो रिडूसिंग एजन में हमारे पास जो वर अब बेटा किस तरह किसी रिडूसिंग एजन का काम करता है मलब हमारे पास जी मेटल अक्साइड को रिडूस कराके उनको मेटल में कर देते हैं जैसे मैंने क्रेक्शन आपकी सामने लिखवा रखा है यहाँ पर मैं इसको एक्स्प्रेंग करने जाब देखो अगर हम लोग मिगनीशियम अक्साइड को ले ले और इसको कार्बन के साथ ट्रीट कर ले मतलब कोग के साथ ट्रीट कर ले तो हम लोग को क्या देगा पैटा कार्बन एक्साइड और नेक्स हम लोग को लेगा मिगनीशियम अब देखो पैटा यहाँ पर ऑक्सिडेशन स्टेट सब की दे 0 तो अगर अक्सीजन को ऑक्सिडेसन स्टेट इखा जाये तो वह तो मैनस 2 ए, मैनस 2 borders में कोई चीण नहीं आया रेदर को अलग करना चाहते हो तो हमों किसी मदर से अलग कर सकते है हम उस में कोग डालेगे उसके बात को रहे पाल या को गोज़गा जोifi आप कूल तार हमारे पास क्या होता है तो अरगनिक कंपाउंट यह बाती है apologize तो ये हम लोग किसे लिए करेंगे बैटा पॉर स्पेसिपिक कंपाउंट और जब हमारे पास क्या हो बैटा एक mixture हो तो mixture के किसी भी component को अलग करेंगे तो किसे करेंगे बैटा fractional distillation से तो जो basic परक है वो यहाँ पर यह होगा mixture होगा तो fractional distillation इस्पिमाल करेंगे उनमें से मैं कुछ compound आपकी सामने में mention कर देता हूँ जैसे पर रिजेंबल हमारे पास benzene है तो benzene हमारे पास क्या है बेटा जैसे molecular formula आप जानती हूँ तो molecular formula आप benzene is six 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 पर हमें structure की जरूँ थे चे carbon है तो चे carbon का मैं hexagon बना देता हूँ ऐसे इसके साद क्या है बेटा एक हारूजन इसके साद कनेक्टे थे तो मैंने हर carbon के साद एक हारूजन कनेक कर दिया और alternate क्या है बेटा, double, single double, single, double, one यह हमारे पास क्या होगा बेटा, this is the structure of what बेटा, यह हमारे पास benzene का structure है तो benzene तो हम समझ चुके अब बैटा what is tolven तो tolven हमारे पास क्या होता है बैटा tolven बोलते है कि जब हमारे साथ benzene के एक hydrogen को मैं substitute कर दू और एक hydrogen की जगा पर मैं methyl group लगा दू तो this compound is set to tolven ठीक next compound हमारे पास क्या है बैटा that is xylene तो xylene क्या होता है उनको देख दीजे जब हमारे साथ हम लोग benzene की दो hydrogen को substitute कर दे किस से methyl group से तो this compound is set to what इसको बोलते है xylene तो यह हमारे पास कुन सा compound होगे बैटा this is set to xylene xylene तील कसम के होते है आर्टो मेटा पर पर उन पर हम इंशाला बाल में discussion करेगे तो जब दो methyl किसी carbon अब बिंजीन रिंग की दो hydrogen को substitute करा के दो methyl group लगा दे तो this compound is set to xylene अब बैटा पिनोल क्या होता है वो देखतीजे तो पिनोल होता है कि जब हम लोग benzene ring से एक hydrogen को substitute कर ले क्या कर दे बैटा एक hydrogen को substitute करा दे माले इसके साथ दो hydrogen corrected है इस एक hydrogen को मैं substitute कर दू और इस जगा पर मैं क्या लगा दू बैटा ओइच अब क्रिजोल क्या होता है तो क्रिजोल हमारे पाद एक ऐसा compound होता है जिसमें एक carbon मतलब बिंजीन के एक hydrogen को substitute कर कि ओइच लगा दी जाए और दूसरा को हटा कि यह क्या लगाए बैचा यह हम लोग लगा देंगे methyl group तो इस टैप अब compound is said to crystal शमझे बात को अब हमारे पास next क्या है बेटा next compound हम लोग को जो दे रखा है जो हासिर की जाता इससे that is neptaline तो neptaline हमारे पास क्या होता है कि जब हम लोग दो बिंजीन रिंग को अपस में कटा कर दे देखो बैटा यह हमारे पास क्या हुआ एक बिंजीन रिंग और यह हमारे पास क्या है दूसरा बिंजीन रिंग अगर इंटरासीन की बात कर ले बैटा तो हम लोग क्या कर दें बैटा इसके साथ 3 भी इंजीनरिंग लगा देंगे तो इस ट्री भी इंजीनरिंग इसेट टू नेप्तरीन अब जितने भी कंपाउण आपके सांदे मैंने इसके स्ट्रक्टर ड्रा कर दी इसको हम अलग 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 परपस के लिए इस्टेमाल करते हैं फॉर इजेम्पल सो में हमारी पास क्या है बेटा only introduction अब तो next तीसरा component हम लोगों को आसिर होता है that is ammonical liquor ammonical liquor क्या होता है बेटा mean aquis solution of ammonia ammonia की aquis solution को क्या बोलते है बेटा ammonical liquor अब बेटा ammonia की aquis solution मतलब ammonia को पाने में डाले और जैसे दालोगे बेटा तो हमारे पास क्या बनने वाला है एक अनदर बेज that is say to ammonium hydroxide तो ammonium hydroxide को भी आप ammonical liquor बोल सकते हो अब जिन पस पर पस के लिए हम इसको इसको इस्तिमाल करते है तो special क्या बेटा पटालाइजर तो इनको हम लोग पटालाइजर की क्या क्ये एक प्लस यहाओ प्लस वन यहा 6 क्या बेटाल तो औ या अनदर निची लेकर आओ तो क्या हो जाएगा ऐमोनियम जाएगे और। कि早 использовать किसे in unknown प्रबदंह हमारे पास एमोनियम पर पास ऐता प्लस 14 और यहारे पास किम उ क्या हो जाएगा BUT लै के लिए तरीं क्या है तोWow कि मोड़ेनक दोन शैनल historically और प्रवेश के तो आपकी सामने है कि carbon monoxide और hydrogen की mixture को coal gas बोलते है अब पेटा नेक्स तो भी तो शोट कुशन में बार बार आता है इस पिशर ट्रोप्स प्रोसिज पिशर ट्रोप्स प्रोसिज एक ऐसा प्रोसिज होता है जिसको दो बंदियों निर्पेदन किया था फिशर और ट्रोप्स ने उनके लिए कुछ स्टिप का सहरा लेना पड़ेगा पहला स्टिप यह है कि हम लोगों ने क्या करना है गेसिपिकेशन वट इस गेसिपिकेशन तो गेसिपिकेशन का मतलब कार्बन लोग किसी भी और गYour कंपांट को क्या करते उसका कंबर्शन करा कि जला दे तो कंबर्शन के हम लोग ने ने क्या करना हैं गैसिपные का हम लोगो नहीं करना है है हाइड्रो जिनलाइस हम जानते है हाइड्रोजन को बोलते है लाइसिस का मुझलब भर आख प्रोसेस को चांच हो है घृट्रोजन खिर्म यह बांग टूट जाएगा और कार्भवन मॉनकशाइड की दिनिवें जो डबल बांड है रिपक और एक हमा हो जैसे हमारे पास रूटीनियम निकल आयरन या कोबल इनमें इस चारो केटलिस्ट में से एक भी प्रेसंट हो यह प्रॉसिट होगा और तंपरेचर कितना देना चाहिए से 152 300 डिग्री सेल्चियस अब जनरल पार्मूले के मदद से हम लोग कोल गेस को कनवर्ट कर सकते पेट्रोलिम में तो क्या है बेटा डैस 2N इसको मैं आप कुछ समझाता हूँ इन किसको रिपनन करता है नमबर आप कार्बन को मैं एक एक्जामपल के मदद से इसको साबिट कर दूँगा मानने कि हम लोग पेट्रोल ले ले तो पेट्रोल डिव चीज़ों का मिक्शर है एक पेंटेन का दूसरा हेक्जेन का पेंटे हूँ लेट्स अपूर हेक्जेन हमारे पास क्या बटा सी से एक पूटिन कार्बन किताजात कितने बटा सिक्स तो यहां पर जो एन है डिस एन रिप्रेजेंट नमबर आप कार्बन एटम अब जो को जनल फ़र्मूल अप्लाई कर देते हैं यहां पर मैं दिखवा देता हू तो तुन प्लस इच्टू यहां पर हो जाएगा एं चियो को बटाइन यह नें यह लोगों को देगा देग प्लस टू यह लोगों को देगा सी एन-च्टूं प्लस टू और प्लस ए एच्टू अब इनमें डाल कि आप लोग 시क्सको प्लस सोल करते हैं देखव हैं इनकी जगह पर 6 डाल दें 6 हो, H2 इंटो 6 हो, प्लस 2 और यहां पर क्या हो जाएगा 6 H2O, अब इनको सॉल्ट कर दो, 6 2 जा, तो हमारे पास क्या हो जाएगा 12, 12 प्लस 1, तो 13 हाइडोजन मालिकूल, 6 मोल कार्बन मोल अकसाइड, तो यह क्या बनाएगा, बैटा, C6O, और 6 2 ज से, इन मेटर्च से हम लोग किसी भी कॉल गेज को किसी भी पेट्रोलिम की कंपूनेट में कनवर्ट करा सकते हैं, चाहे डीजल हो, पेट्रोल हो, नेशल गेज हो, सी एंग्जी हो, एल्पीजी हो, और सो आन, यह हमारे पास यहसा प्लसे हैं, जिससे हम अर्टिपिशल तरि डिसकस करने वाले हैं तो हमारे पास क्या है उमेज है आप लोग को वीडियो अच्छी लेगी होगी तैंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो अल्लाहापीच